पाकिस्तान को अब तक अपने किये के चलते मूँ की खानी पड़ती थी और अब तो उसके नेताओं को लाद खुसे पड़ रहे हैं और अंडे फेके जा रहे हैं ये बाक्या पेश आया पाकिस्तान के रेल मंतरी शेक रशीद के साथ शेक रशीद का लंदन की सड़कों पर वो हाल हुआ इसे वो कभी नहीं भूल सकते हालक इस घटा कभी जो सामनी नहीं आया लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पीपल्स यूथ अर्गनाजेशन यूरोप ने एक बयान में इसकी जिम्मेदारी ली है PPP प्रमुक बिलावल भुट्टो जर्दारी के खिलाब रशीद ने अब शब्दों का अस्तमाल किया था जिसकी वज़े से पार्टी की यूथ विंग ने लंदन में सरयाम उन्हीं जलील कर दिया आपको बता दे कि ये वही पाकिस्तानी मंत्री है जिनोंने जम्मुक कश्मीर से आर्टिकल 370 हटने के बाद भारत को एटमी यूद की धमकी दी थी प्यूर रपोर्ट आर्नाइन टीव